JK Media देखने वाले सभी दर्शकों का मैं एक बार फिर से स्वागत करता हूं। अभी की ये खबर है कि कुछ देर पहले Jammu से इंटरनेट की सेवाओं को बंद कर दिया गया है। काफ़ी देर से लोग जो हैं फ़ोन कॉल्स और मैसेजेस भी कर रहे थे और ये पूछ रहे थे कि कारण क्या है इंटरनेट बंद करने के। तो डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन का अभी अभी ये जो है ये उन्होंने जो है पूरा डिसीज़न लिया है इंटरनेट को बंद करने का। कुछ ऐसे कारणवश जो है इंटरनेट को बंद करना पड़ा है जिससे कि कहीं ना कहीं Jammu में जो है हालात ख़राब ना हो जाएं। मैं आपको ऑलरेडी बताना चाहूँगा, जो 8 साल की बच्ची का मर्डर का केस जिसकी इन्वेस्टिगेशन चल रही है क्राइम ब्रांच द्वारा, उसके चलते ही ऐसे र्यूमर्स जो हैं फैलते जा रहे हैं जिससे कहीं ना कहीं Jammu में हालात ख़राब ना हो जाएं, इसको लेकर भी ऐसी चर्चाएं हो रही थी कि शायद इंटरनेट की सेवाएं Jammu से बंद कर दी जाएंगी। और अभी कुछ देर पहले ये डिसीजन लिया गया डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन द्वारा कि Jammu से जो है इंटरनेट की सर्विसेज बंद कर दी गई हैं। कारण ये बताए जा रहे हैं कि अभी कुछ देर पहले सरोर में कोई ऐसा इंसिडेंट हुआ है जिस कारण इंटरनेट की सर्विसेज बंद कर दी गई है। और एडमिनिस्ट्रेशन का ये भी कहना है कि Jammu में कुछ हालात ना खराब हो जाएं, इसीलिए इन सर्विसेज को बंद किया गया है। अभी फर्दर डिटेल्स नहीं आ पाई हैं कि आखिरकार सरोर इलाके में हुआ क्या है जिस कारण जो है इंटरनेट की सेवाएं बंद की गई हैं, लेकिन कुछ ऐसा खबर आ रही है कि कुछ कारणवश सरोर में कुछ माहौल ख़राब हो गया है जिस कारण इंटरनेट की सर्विसेज बंद कर दी गई हैं। ऐसा और भी काफ़ी बार हो चुका है, जब हालात ख़राब होते हैं उस टाइम सरकार जो है सबसे पहले यही काम करती है, इंटरनेट की सेवाएं बंद करना, जो अच्छी बात भी है। कारण यह है कि सोशल मीडिया पे इस तरह से चीज़ें वायरल होती हैं, र्यूमर इस तरह से वायरल होते हैं कि चाहे खबर कुछ भी ना हो लेकिन लोगों तक गलत खबरें जो है पहुंचती हैं, जिसके लिए बहुत अच्छा डिसीजन रहता है सरकार का इंटरनेट सेवाएं बंद करना, क्योंकि अगर हालात ख़राब होते हैं तो इस टाइम वो सबसे ज़्यादा हालात ख़राब हो रहे हैं सोशल मीडिया की वजह से। सोशल मीडिया जिस तरह से कश्मीर में भी कुछ ऐसी गतिविधियों में इन्वॉल्व रहता है जिसके जिसके चलते अभी कुछ देर पहले भी कश्मीर में एक दो सोशल साइट्स के ऊपर जो है पुलिस ने एफआईआर भी लगाई। कुछ सोशल साइट्स द्वारा जो है ऐसे र्यूमर्स फैलाए जाते हैं कश्मीर में भी और Jammu में भी, जिससे कि हालात कहीं ना कहीं ख़राब होने में सोशल मीडिया का बहुत बड़ा हाथ रहता है, जिसकी वजह से ये डिसीज़न लिया गया Jammu में कि इंटरनेट सर्विसेज को बंद कर दिया जाए। अभी फ़िलहाल इंटरनेट सर्विसेज बंद है, थोड़ी बहुत कुछ इंटरनेट जो सर्विसेज हैं वो चल रही है, लेकिन जियो की बात करें तो जियो पूरी तरह से बंद कर दिया गया है। एयरटेल की कुछ सर्विसेज चल रही हैं, वोडाफोन भी बंद कर दिया गया और आइडिया की तरफ से भी बंद कर दिया गया है। हालांकि जो ब्रॉडबैंड और वाईफाईज हैं, जो लीज लाइंस वगैरह होती हैं, वो इंटरनेट अभी चल पा रहा है।
लेकिन जो मोबाइल इंटरनेट है, मोबाइल डेटा सर्विसेज हैं, उनको बंद कर दिया गया है ताकि Jammu में कहीं जो है हालात ख़राब ना हो जाएं। कश्मीर की बात करें तो कश्मीर में भी इस तरह की कई चीज़ें होती हैं जिसमें जो है एडमिनिस्ट्रेशन को बीच में आके इंटरनेट की सेवाएं बंद करनी पड़ती हैं ताकि कहीं ना कहीं हालात ख़राब ना हो। मैं आपको ये भी बताना चाहूँगा कि अभी कुछ देर पहले खबर आई थी कि सरोर इलाके में कुछ ऐसी गतिविधि हुई है जिस कारण जो है इंटरनेट सरकार को, डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन को ये जो है उसके पीछे जो है सस्पेंड करनी पड़ी इंटरनेट सर्विसेज। आसिफा मामला की बात करें, जो आठ साल की बच्ची जिसका एक बहुत बड़ा मामला इस टाइम सामने आया हुआ है, दो मंत्रियों द्वारा रिजाइन दिया गया, उसके बाद उन दोनों मंत्रियों ने ये कहना शुरू किया है कि जो हमारी डिमांड थी सीबीआई की वो आज भी उस चीज़ पे कायम है और उनका कहना है कि वो आज भी सीबीआई की डिमांड करते हैं। और उन्होंने ये भी कहा, आज चौधरी लाल सिंह जो कि आज उनका एक रैली के रूप में Jammu से निकले कठुआ तक गए हैं, उन्होंने हमारे साथ इंटरव्यू में ये कहा कि वो अपने घर जा रहे हैं कठुआ में और कठुआ के लोगों का काफ़ी समर्थन भी मिला है उन्हें और कठुआ के लोग ये कह रहे हैं कि लाल सिंह का जो डिसीजन है वो बिल्कुल सही है। और वो ये भी कह रहे हैं कि Jammu में ज़्यादातर लोग इस टाइम जो हैं लाल सिंह और चंद्र प्रकाश गंगा के डिसीजन के साथ खड़े हुए हैं और Jammu से एक आवाज़ उठनी शुरू हो गई है कि सीबीआई की इंक्वायरी हो। सीबीआई की इंक्वायरी की मांग इसलिए भी की जा रही है क्योंकि जो चार्जशीट पेश की गई है उसके अंदर काफ़ी सारे फ्लॉज हैं। उस चार्जशीट के अंदर काफ़ी सारी ऐसी चीज़ें बताई गई हैं जो ग्राउंड में ऐसी है ही नहीं। जैसे कि सबसे बड़ी बात जो देवस्थान का जिक्र किया गया, देवस्थान में बताया गया कि बच्ची को वहां रखा गया, जबकि तेरह जनवरी को लोहड़ी थी, चौदह जनवरी को मकर संक्रांति थी और पंद्रह जनवरी को वहां पर बहुत बड़ा भंडारा था। अब इन तीनों दिनों में क्या आप मान सकते हैं कि देवस्थान के अंदर अंदर बच्ची हो और लोगों को पता ना चले, और वो भी ऐसे देवस्थान में जहां पे सुबह और शाम जो है भगवान की पूजा की जाती है, धूप बत्ती की जाती है और जोत जलाई जाती है भगवान को, क्या ऐसा पॉसिबल है? तो काफी सारे सवालों की कटघरे में है ये चार्जशीट, जिसको लेकर लोगों की पहली डिमांड है सीबीआई की इंक्वायरी। कल जब सभी दोषियों को वहां पे पेश किया गया कठुआ में, तो उन दोषियों का यह कहना था कि उनका नार्को टेस्ट करवाया जाए। दीपक खजूरिया, उन्होंने ये साफ-साफ कहा कि क्राइम ब्रांच वाले उनको मार-मार के ये चीज मनवा रहे हैं और वो ये चाहते हैं कि सीबीआई को केस जाए और नार्को टेस्ट हो उनका, ताकि दूध का दूध और पानी का पानी साफ हो जाए। फिलहाल Jammu में भी इंटरनेट सर्विसेज बंद कर दी गई हैं। कब तक ये सेवाएं खोल दी जाएंगी अभी इसके बारे में डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन ने कुछ नहीं कहा है, लेकिन हम आपको इसी तरह से अपडेट करवाते रहेंगे। आशीष कोहली, JK Media के लिए।